Welcome back to our channel guys. तो लास्ट क्लास में हमने आपको बताया था कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग क्या होता है और उसमें हमने आपको क्लियरली समझाया था कि क्लासेस क्या होती है और ऑब्जेक्ट क्या होता है। क्लासेस क्या होती है, एक टेम्पलेट होती है जिसको आप प्रिपेयर करके अपने कोड को रीयूजेबिलिटी को बढ़ा सकते हैं। और ऑब्जेक्ट क्या होता है, इंस्टेंस ऑफ क्लास होते हैं, मतलब पर्टिकुलर किसी क्लास का एग्जाम्पल आप ले सकते हो। तो ये चीजें मैंने आपको एक्सप्लेन की थी थ्योरेटिकली, आज हम जानेंगे इसको प्रैक्टिकली। तो हम बनाएंगे यहाँ पर पाइथन की एक नई फाइल और उस फाइल का नाम रखेंगे ट्यूट 53, क्योंकि इस सीरीज का ये हमारा 53 लेक्चर है। और इसको मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। और मैं यहाँ पर लिख दूंगा ओप्स 1, ठीक है, क्योंकि इस सीरीज में ये ओप्स की पहला वीडियो है हमारा जिसमें हम प्रैक्टिकली समझने वाले हैं कि क्लासेस क्या होते हैं, ऑब्जेक्ट क्या होता है। तो मान लीजिए मैं यहाँ पर एक क्लास बनाता हूँ, मान लीजिए मैं यहाँ पर बनाता हूँ क्लास और क्लास का नाम लिख लेते हैं स्टूडेंट नाम की एक क्लास है हमारे पास। ये क्लास क्या कर रहा है, कुछ भी नहीं कर रहा है फिलहाल में। हम इसको यहाँ पर लिख देते हैं पास। अब ये पास कीवर्ड क्या करता है, देखिए मैंने आपको पहले पुराने वीडियोस में भी आपको यहाँ पर एक्सप्लेन किया था, मैं भी 11 या 12 लेक्चर्स में फॉर लूप के आसपास आया यहाँ पर कि पास क्या होता है। देखिए जब हमें कुछ नहीं करना होता है किसी क्लास के अंदर या किसी कंडीशन के अंदर, तो हम वहां पर ये लिखकर पास लिखकर उसको खाली छोड़ देते हैं। अगर मैं यहाँ पर ये पास नहीं लिखूंगा तो ये एरर देखा, देखिए ये रेड साइन कर रहा है। क्यों? क्योंकि आपको इसके अंदर कुछ ना कुछ लिखना होगा। तो जब हमें कुछ नहीं लिखना हो या फिर थोड़ी देर बाद कुछ लिखना हो तो हम फिलहाल में वहां पर लिख देते हैं पास, ताकि हम आगे की कोडिंग कंटिन्यू कर सके। ठीक है, अब ये पास वाला मैटर खत्म हुआ तो हम क्लास को समझें। ठीक है, अब मान लीजिए कि हमारे पास दो ऑब्जेक्ट है। मान लीजिए मैं लिखता हूँ एक अजय नाम का स्टूडेंट है और उसको हम क्या करते हैं, हमारी जो स्टूडेंट है ना, स्टूडेंट नाम की क्लास वो असाइन कर देते हैं। ठीक है, और एक और स्टूडेंट है जिसका नाम है विजय और उसको भी हमारी स्टूडेंट नाम की क्लास असाइन कर देंगे। ठीक है, ये हमारा क्या हुआ, दो ऑब्जेक्ट है। मैंने जैसे कि आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि क्लास क्या होती है, एक टेम्पलेट होती है जो आप फिक्स प्रिपेयर कर सकते हो, और ऑब्जेक्ट इंस्टेंस ऑफ क्लास मतलब क्लास के उदाहरण होते हैं, एग्जाम्पल होते हैं। तो हमारी क्लास मान लीजिए कि स्टूडेंट नाम की क्लास है, उसमें दो स्टूडेंट है, एक अजय और एक विजय। ठीक है, तो मैं इसको आपको प्रिंट करके दिखा देता हूँ। देखिए जब भी आपको कोई कुछ कहे ना तो आप डायरेक्टली पाइथन के इंटरप्रेटर से पूछ लीजिए। तो मैं जैसे अगर आपको बोल रहा हूँ कि ये जो दो ऑब्जेक्ट है ये दो अलग अलग है, अजय और विजय। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर हमने आपको क्या किया, स्टूडेंट नाम की क्लास तो दोनों को असाइन की है, लेकिन ये दो ऑब्जेक्ट अलग कैसे हैं, तो हम पूछेंगे ये पाइथन के इंटरप्रेटर से। तो हम यहाँ पर प्रिंट करते हैं अजय कोमा विजय को भी कर लेते हैं। ठीक है, और ये रन करते हैं और इसको देख लेते हैं कि ये अलग अलग है या नहीं। सॉरी, मैंने उसको डिबगर के यूज कर लिया है। रन रन रन। देखिए अब आप दोनों की वैल्यू देखेंगे ना तो ये देखिए दोनों के जो ऑब्जेक्ट है वो डिफरेंट है। इनको दोनों को आप रीड करना आराम से, मुझे तो पता है लेकिन आपको रीड करना है तो स्क्रीन पर देखिए, ये दोनों के जो ऑब्जेक्ट का प्लेस है मतलब लोकेशन है मेमोरी की, वो दोनों ही अलग है। तो ये दोनों सेम नहीं है। तो ये चीज आपको समझनी होगी कि ये जो दो ऑब्जेक्ट है ये क्या कर रहे हैं, इस स्टूडेंट क्लास के ऑब्जेक्ट है, ना कि ये दोनों सेम है, ठीक है। तो ये आपको चीज समझनी होगी, ठीक है, आप समझ चुके हो। तो अब हम आगे का काम करते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पर इन दोनों ऑब्जेक्ट के इंस्टेंस वेरिएबल बनाता हूँ। कैसे? मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ क्या, मैं यहाँ पर लिख दूंगा, मान लीजिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ अजय का ऑब्जेक्ट बनाता पहले वेरिएबल बनाते हैं अजय डॉट नेम नाम से, और इसमें क्या करते हैं अजय का नेम स्टोर कर देते हैं, मान लीजिए अजय है। और क्या लिख सकते हैं हम, अजय की एज लिख सकते हैं, नहीं एज नहीं लिखते यार, उसका स्टैंडर्ड लिख लेते हैं, स्टूडेंट क्लास है ना, तो वो कौन सी क्लास में है, स्टैंडर्ड, तो मान लीजिए वो 12th class में। और क्या लिख सकते हैं, उसके सब्जेक्ट लिख ले, नहीं, फॉर एग्जाम्पल सेक्शन लिख लेते हैं, सेक्शन, ठीक है, उसके सेक्शन लिख लेते हैं, कौन से सेक्शन में, फर्स्ट सेक्शन में, ठीक है। अब इसको मैं रन करूं, ठीक है, मैं इसको पहले प्रिंट करके आपको दिखा देता हूं क्योंकि आप विश्वास नहीं करोगे। तो मैं यहाँ पर लिखता हूं अजय डॉट, यहाँ पर लिख दूंगा नेम, तो ये क्या करेगा, अजय का नेम देगा, बिल्कुल 100% देना चाहिए। तो मैं इसको रन करके आपको दिखा देता हूँ, run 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 to the loop. देखिए ये तो पुराना आउटपुट है, मैं इसको कमेंट कर देता हूँ फिलहाल में, कहाँ गया ये रहा, इसको कमेंट कर देते हैं, then again run करेंगे, रन रन रन, और देखिए ये अजय रिटर्न कर रहा है। ये क्या कर रहा है, अजय डॉट नेम जब हम लिख रहे हैं ना तो वो उसकी पर्टिकुलर उस ऑब्जेक्ट की, मतलब अजय हमारा एक ऑब्जेक्ट है, देखिए ये, और उसकी जो पर्टिकुलर वेरिएबल है ना, मान लीजिए नेम है, स्टैंडर्ड है, उसका सेक्शन है, जो भी हमें चाहिए वो पर्टिकुलर डिटेल हमें ला कर दे रहा है। तो ये आपको यहाँ पर समझनी होगी कि किसी भी ऑब्जेक्ट के डॉट के साथ आप जो भी उसकी डिटेल गेट करना चाहते हो, फॉर एग्जाम्पल सेक्शन करना चाहते हो, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा सेक्शन और रन करूंगा तो ये इसका सेक्शन देगा, कौन सा सेक्शन है, फर्स्ट। देखिए आउटपुट स्क्रीन फर्स्ट। सेम काम आप विजय के लिए भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर कुछ चेंजेस करिए, मान लीजिए अब आपको सेम वेरिएबल उसको नहीं देना है, for example name, standard, action, आप कुछ भी दे सकते हो आपके हिसाब से, आपको जो देना हो। मान लीजिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ उसका क्या लिख सकते हैं, सब्जेक्ट लिख लेते हैं, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ सब्जेक्ट्स, और सब्जेक्ट एक नहीं होता, वो सारे होते हैं ना, तो मैं उसको क्या करूंगा, एक लिस्ट दे दूंगा। आप यहाँ पर लिस्ट भी दे सकते हो। फॉर एग्जाम्पल उसके कुछ सब्जेक्ट है, हिंदी है, कॉमा करके एक दो और लिख लेते हैं ताकि आपको समझने में आसानी होगी, इंग्लिश, और एक और जो सबको डराता है उसका नाम है मैथ, मैथ्स, मैथ नहीं भाई मैथ्स है, ठीक है। अब आप इसको भी प्रिंट कर सकते हो, बिल्कुल। देखिए मैं यहाँ पर करता हूँ कॉमा और हमारे ऑब्जेक्ट का नाम, मैं यहाँ पर नाम नहीं ले रहा हूँ अजय विजय, पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट बोल रहा हूँ क्लियरली गाइस, मैं बोल रहा हूँ किसी ऑब्जेक्ट, तो मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ ऑब्जेक्ट डॉट उसके वेरिएबल का नाम जो आप गेट करना चाहते हो, मतलब इंस्टेंस वेरिएबल सब्जेक्ट, ठीक है। ये आपको एक लिस्ट रिटर्न करेगा, बिल्कुल करना चाहिए। देखिए रन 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 और रन टू the loop, बहुत बढ़िया। देखिए हिंदी इंग्लिश मैथ्स, मतलब आप जो भी डिटेल यहाँ पर उसकी फिक्स करोगे, ये चीजें हम यहाँ पर भी फिक्स कर सकते हैं। क्लास में आने वाले लेक्चर में देखेंगे कि हम मान लीजिए कि ये कौन से सेक्शन में, अजय फर्स्ट में और विजय कौन से फर्स्ट में, तो ये दोनों की डिटेल जो होगी ना ये कॉमन है, तो हम यहाँ पर एक सेक्शन नाम का वेरिएबल बनाएंगे और उसमें फर्स्ट सेक्शन को असाइन कर देंगे। जब भी अजय या विजय का सेक्शन कॉल किया जाएगा तो हम यहाँ पर क्लास से वो डेटा को पिक कर लेंगे। हमें यहाँ पर दो बार नहीं लिखना है कि अजय का सेक्शन 1 है और विजय का सेक्शन 1 है, दोनों बार अलग अलग नहीं लिखना है। हम ये क्या करेंगे, क्लास स्टूडेंट क्लास में एक बार फिक्स कर देंगे कि दोनों के सेक्शन फिक्स है या सेम है, तो वो 1 ही प्रिंट करेगा। तो ये चीजें हम आने वाले लेक्चर में देखेंगे। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पर और चेंजेस कर सकते हो। मैं यहाँ पर लिखता हूँ ऑब्जेक्ट का नाम विजय डॉट, आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, उसकी एज मेंशन कर सकते हो। एज मान लीजिए 26 नहीं 23 का ही होगा, ठीक है। आप यहाँ पर वो भी प्रिंट कर सकते हो। मान लीजिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ उसकी एज, तो आप यहाँ पर डॉट एज और वो भी गेट कर सकते हो। तो I hope कि आपको क्लास और ऑब्जेक्ट समझ में आया। देखिए हमारा जो लास्ट लेक्चर था 52, उसमें भी हमने आपको क्लास और ऑब्जेक्ट ही समझाया था, लेकिन थ्योरिटिकली, और हमारा जो आज का लेक्चर है इसमें भी हमने आपको क्लास और ऑब्जेक्ट ही समझाया प्रैक्टिकली। तो आपको दोनों समझनी होगी। हमारा मेन मुद्दा है कि आप ओप्स सीरीज के जितने भी हम वीडियोस अभी बनाएंगे ना ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के, उनमें आपको क्लास और ऑब्जेक्ट ये दो चीजें मोस्ट इंपोर्टेंट, ये अगर आप समझ गए तो आपके लिए ओप्स का कॉन्सेप्ट बहुत ही आसान हो जाएगा रीड करना या सीखना। तो आपको ये चीजें सीखनी होगी। अगर नहीं समझ में आ रही है तो आप वीडियो को 2 बार, 4 बार, 10 बार देखिए। देखिए आपके घर पर कोई नहीं आपको देखने आ रहा है कि आपने वीडियो को कितनी बार देखा। मुद्दा यह है कि आपको समझ में आना चाहिए। आपके अगर समझ में आ रहा है कि ऑब्जेक्ट क्या होता है, क्लास समझ में आ रहा है तो ठीक है, कोई इशू नहीं है। आप एक बार दो बार देखिए, समझ में आ गया तो ठीक है, बहुत बढ़िया। बाहर जाकर आपका ये देखा जाता है कि आपको क्लास और ऑब्जेक्ट पता ही या नहीं, कितनी बार वीडियो देखा ये नहीं। और ये तो सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको कोई भी चार्जेस नहीं करना पड़ रहा है। तो अगर चार्ज पे करना होता तब भी हम थोड़ा बहुत समझते कि आपको एक ही बार में सीखना है, डबल रिवीजन या रीड नहीं करना है। लेकिन यहाँ तो सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आप 10 बार देखिए। अगर नहीं समझ में आ रही है तो आप क्या करिए, एक बार, दो बार, चार बार, 10 बार देखिए। हम जब रिवीजन करते हैं तो मैं खुद बहुत बार अगर कोई टॉपिक भूल जाता हूँ तो अपने खुद के वीडियोस देखकर रिवीजन करता हूँ कि मैंने क्या चीज कौन से सीखी थी और कैसे एग्जाम्पल लेकर सीखी थी। तो मुझे रिवीजन करने में कोई दिक्कत नहीं, मैं 10 बार देख लेता हूँ वीडियो, क्या दिक्कत है। अपने खुद के वीडियो आपने खुद ने रीड किया और एक बार सीख गए तो रिवीजन करने में क्या दिक्कत है। और सीखना है तो एक बार, दो बार, चार बार चीजों को पढ़ना होगा, रीड करना होगा। तो I hope कि इन चीजों को आप फॉलो करेंगे और क्लास और ऑब्जेक्ट आपके दिमाग में एकदम क्लियर होगा। ये जो हमारी क्लास है इसमें आने वाले लेक्चर्स में हम और थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे, यहाँ पर कौन से डेटा को हम फिक्स कर सकते हैं, कैसे टेम्पलेट प्रिपेयर कर सकते हैं, वो चीजें देखेंगे। क्लास के कुछ ऑब्जेक्ट है, जैसे आज हमने दो ऑब्जेक्ट बनाए, इनके साथ हम कुछ डिटेल को कैसे ऐड कर सकते हैं वो चीजें आपने देखी। यहाँ पर आप किसी पर्टिकुलर स्ट्रिंग को नहीं, किसी लिस्ट को, किसी फ्लोटिंग वैल्यू को, किसी इंटीजर वैल्यू को, देखिए हमने यहाँ पर एज और ये सेक्शन दिया था, इसमें किसी स्ट्रिंग को या इंटीजर को कैसे आप पास कर सकते हो, कैसे स्टोर कर सकते हो, कैसे आप उसको प्रिंट कर सकते हो, ये चीजें आप सीख चुके होंगे। तो I hope कि आपको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में क्लास और ऑब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर डाउट है तो ये वाला लेक्चर और लास्ट लेक्चर दोनों अच्छे से देखिए, एक बार, दो बार, 10 बार देखिए, कोई इशू नहीं। Thank you so much for watching and I will see you in next video guys.